नमस्कार, capital TV में आपका स्वागत है और मैं आपके साथ प्रिया बिस्ट। लोकसभा चुनाव के लिए विपक्षी पार्टियों को एक साथ एक मंच पर लाने वाले नीतीश कुमार ने एनडीए के साथ मिलकर सरकार बना ली है, जिसकी वजह से विपक्षी गठबंधन को बहुत बड़ा झटका लगा है। क्यों? क्योंकि नीतीश कुमार के एनडीए में जाने की वजह आरजेडी को कम और कांग्रेस को ज्यादा बताया जा रहा है, जिसकी वजह से कांग्रेस सवालों के घेरे में है। लेकिन जब ये पूरी सियासी घमासान हो रही है तो ऐसे में कांग्रेस ने अपना नया एजेंडा शुरू कर दिया है, जिसके बाद सोशल मीडिया पर कांग्रेस और राहुल गांधी का जमकर मजाक बनाया जा रहा है। तो क्या कुछ है पूरा मामला, सब कुछ आपको हमारी स्पेशल स्टोरी में बताते हैं। सेलिब्रिटी के autograph लेने की बात तो आपने सुनी होगी, लेकिन अब ये ट्रेंड राजनीति में कांग्रेस ने शुरू कर दिया है। जी हाँ, कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, सब कुछ समझाते हैं। दरअसल कांग्रेस ने भारत जोड़ो न्याय यात्रा की खातिर पैसा जुटाने के लिए 27 जनवरी को crowdfunding campaign शुरू किया है। इसे पार्टी ने डोनेट फॉर न्याय नाम दिया है। इस अभियान के तहत चंदा देने वालों को राहुल गांधी के autograph वाली T-shirt और यात्रा से जुड़ी कुछ अन्य सामग्री मिलेगी। पार्टी के कोषाध्यक्ष अजय माकन ने बताया है कि राहुल गांधी की अगुवाई में यात्रा सड़सठ दिनों तक चलेगी। ऐसे में कोई भी व्यक्ति न्यूनतम सड़सठ रुपए या फिर छह सौ सत्तर रुपए, सड़सठ सौ रुपए, सड़सठ हजार रुपए या फिर छह लाख सत्तर हजार रुपए तक योगदान दे सकता है। उन्होंने कहा कि 27 जनवरी को डोनेट फॉर न्याय अभियान शुरू होने के बाद कुछ घंटे के भीतर ही 2 करोड़ रुपए की रकम जुटा ली गई। 670 रुपए या इससे अधिक का डोनेशन करने वालों को राहुल गांधी के साइन वाली T-shirt मिलेगी। माकन के अनुसार इससे पहले कांग्रेस की ओर से चलाए गए डोनेट फॉर देश अभियान के तहत एक महीने में 17 करोड़ रुपए से ज्यादा की राशि एकत्र हुई थी। उन्होंने कहा कि इस तरह के अभियान का मकसद सिर्फ चंदा एकत्र करना नहीं, बल्कि कार्यकर्ताओं और समर्थकों को लोकसभा चुनाव से पहले गोलबंद करना भी है। माकन ने बताया कि जो कोई भी 670 रुपए या इससे ज्यादा पार्टी को चंदा देगा, उसे राहुल गांधी के साइन वाली T-shirt दी जाएगी। कांग्रेस की भारत जोड़ो न्याय यात्रा गत 14 जनवरी को मणिपुर से आरंभ हुई थी। ये यात्रा 6713 किलोमीटर की दूरी तय करेगी और 15 राज्यों के 110 जिलों से होती हुई 20 या 21 मार्च को मुंबई में समाप्त होगी। वैसे आपको बता दें कि इससे पहले भी कांग्रेस पार्टी की तरफ से चंदा मांगने की कोशिश की गई थी, लेकिन उस वक्त खुद कांग्रेस ने गलत वेबसाइट को प्रमोट किया था। अब चलिए विस्तार से आपको बताते हैं क्या हुआ था। कांग्रेस ने 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले पार्टी के लिए संसाधन जुटाने के लिए क्राउड फंडिंग अभियान डोनेट फॉर देश शुरू किया। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने एक लाख अड़तीस हजार रुपए का चंदा देकर पार्टी के ऑनलाइन क्राउड फंडिंग कार्यक्रम की शुरुआत की। उन्होंने कांग्रेस समर्थकों से अपील की कि वो बेहतर भारत के निर्माण के प्रयासों में सहयोग के लिए चंदा दें। खड़गे ने इस मौके पर कहा कि ये पहली बार है जब कांग्रेस लोगों से देश के लिए चंदा मांग रही है। उन्होंने कहा कि अगर आप केवल अमीर लोगों पर निर्भर होकर काम करते हैं तो आपको उनकी नीतियों का पालन करना होगा। महात्मा गांधी ने भी स्वतंत्रता संग्राम के दौरान जनता से दान लिया था। इससे पहले कांग्रेस नेता के सी वेणुगोपाल और कोषाध्यक्ष अजय माकन ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर बताया कि 18 साल से अधिक उम्र का कोई भी व्यक्ति इस अभियान में एक सौ अड़तीस, एक हजार तीन सौ अस्सी या तेरह हजार आठ सौ रुपए का दान दे सकता है। वेणुगोपाल ने कहा कि क्राउड फंडिंग अभियान महात्मा गांधी के ऐतिहासिक तिलक स्वराज फंड से प्रेरित है, जिसे 100 साल से भी अधिक पहले 1920-21 में लॉन्च किया गया था। उन्होंने कहा कि इस पहल का उद्देश्य समान संसाधन वितरण और अवसरों से समृद्ध भारत के निर्माण में पार्टी को सशक्त बनाना है। वेणुगोपाल ने बताया कि कांग्रेस 138 साल की यात्रा का जश्न मना रही है, इसीलिए लोगों से 138 के गुणांक में चंदा देने की अपील की गई है। कांग्रेस ने पिछले लोकसभा चुनाव से पहले 2 अक्टूबर 2018 को आउटरीच कम क्राउड फंडिंग अभियान शुरू किया था। हालाँकि इस अभियान को जमीन पर ज्यादा गति नहीं मिली थी। समाचार एजेंसी के मुताबिक कांग्रेस सूत्रों ने कहा कि पार्टी आर्थिक तंगी से जूझ रही है और अच्छी तरह से सुजीतित भारत चुनाव मिशनरी से लड़ने के लिए कांग्रेस को पैसे की जरूरत है। बीजेपी ने इस अभियान को लेकर विपक्षी दल कांग्रेस पर निशाना साधा है। बीजेपी ने आरोप लगाया कि ये सार्वजनिक धन को हड़पने और गांधी परिवार को समृद्ध करने का एक और प्रयास है। इतना ही नहीं, बीजेपी ने कांग्रेस सांसद धीरज साहू के ठिकानों पर आयकर छापे के दौरान रिकॉर्ड नकदी जब्त की और इशारा करते हुए कांग्रेस पर हमला बोला। बीजेपी प्रवक्ता शहजाद पूनावाला ने आरोप लगाया कि जिन्होंने 60 सालों तक भारत को लूटा वो अब उसी देश से चंदा मांग रहे हैं। उन्होंने दावा किया कि कांग्रेस ने भ्रष्टाचार से जनता का ध्यान हटाने के लिए डोनेट फॉर देश अभियान शुरू किया है। ये धीरज साहू के यहाँ पड़े ठिकानों के बाद शुरू किया गया है। बीजेपी आईटी सेल के हेड अमित मालवीय ने भी कांग्रेस पर निशाना साधा। अमित मालवीय ने कहा कि कांग्रेस की इस बड़ी-बड़ी बातों से मूर्ख मत बनिए कि ये क्राउड फंडिंग महात्मा गांधी के ऐतिहासिक तिलक स्वराज फंड से प्रेरित है। उन्होंने एक्स पर पोस्ट करते हुए लिखा, वो कांग्रेस महात्मा और तिलक दोनों को कलंकित करेंगे। उनके पीछे ट्रैक रिकॉर्ड को देखते हुए ये सार्वजनिक धन को हड़पने और गांधी परिवार को समृद्ध करने के एक और प्रयास के अलावा कुछ नहीं होगा। अगर लोग अपनी मेहनत से कमाया हुआ सारा पैसा दान करते हैं तो वो गांधी परिवार के पास जाएगा, जो अच्छे जीवन का आनंद लेना जारी रखेंगे। ये कदम पैसा मांगने का एक और जरिया बन जाएगा। कांग्रेस सांसद धीरज साहू पकड़े गए हैं। मालवीय ने कहा, वंशवाद के लिए दान मत करो। इतना ही नहीं, कहानी में मोड़ तो तब आया जब वेबसाइट ही फर्जी निकली। कांग्रेस ने एक बार फिर अपने चंदे का मांगने के अभियान डोनेट फॉर देश के जरिए खुद की फजीहत करवा ली है। इस बार मूर्खता का स्तर कुछ ज्यादा बड़ा है। कांग्रेस ने चंदा मांगने के अभियान के लिए एक फर्जी वेबसाइट का जोर शोर से प्रचार किया, जो कि चंदा मांगने के लिए बनाई गई इसकी आधिकारिक वेबसाइट की तरह ही दिखती है। हालांकि इस पर भेजा गया पैसा पार्टी को ना मिलकर किसी और के पास गया। कांग्रेस ने 10 जनवरी 2024 को राहुल गांधी की आगामी भारत न्याय यात्रा के लिए एक स्पेशल पैम्पलेट जारी किया। इस पैम्पलेट में कांग्रेस के चंदा एकत्रीकरण अभियान डोनेट फॉर देश की वेबसाइट और चंदा देने के लिए क्यूआर कोड भी दिया गया था। वो बात अलग है कि वेबसाइट और क्यूआर कोड दोनों ही गलत थे। डोनेट फॉर देश अभियान की आधिकारिक वेबसाइट डोनेट I N C dot in है, लेकिन यात्रा को लेकर जारी पैम्पलेट में donate I N C dot co dot in print किया गया था। यही हाल क्यूआर कोड का भी था। इसे संयोग ही कहा जा सकेगा कि गलत website donate I N C dot co dot in खोलने पर एक वेबसाइट खुलती है जहां कांग्रेस के इस चंदा लेने के अभियान की आधिकारिक वेबसाइट की तरह ही सभी जानकारी और तस्वीरें उसी स्टाइल में लिखी हुई हैं। ये साफ है कि ये फर्जी वेबसाइट कांग्रेस को चंदा देने वाले लोगों को चूना लगाने के उद्देश्य से बनाई गई है। अगर कोई व्यक्ति सतर्क नहीं है और इस पर पैसा डालता है तो उसे मिलेगा कि ये पैसा कांग्रेस को जा रहा है, लेकिन असल में ये पैसा अनजान लोगों को जाएगा, क्योंकि ये क्यूआर कोड और यूआरएल कांग्रेस की आधिकारिक पैम्पलेट में है, इसीलिए लोगों को इसके फर्जी होने का शक नहीं होगा। ऊपर से इस वेबसाइट ने चंदा इकट्ठा करने के लिए बनाई गई वेबसाइट से सब कुछ कॉपी कर लिया है। जो भी व्यक्ति इसके जरिए कांग्रेस को पैसा देना चाह रहा है उसे अधिक सतर्क रहना होगा, ताकि वो जान सके कि पैसा कांग्रेस को नहीं बल्कि कहीं और ही जा रहा है। कांग्रेस को पैसा देने के लिए इस लिंक को खोलने के बाद गूगल पर भुगतान वाले पेज पर ऊपर की तरफ इंडियन नेशनल कांग्रेस नाम लिखा दिखेगा। हालांकि नीचे की तरफ इस पेज में बैंकिंग नाम की जगह पर रोज कैश नाम लिखा दिखता है। इससे स्पष्ट होता है कि ये एक घोटाला है। भले ही गहन जांच के बाद ये पकड़ में आ जाता हो, लेकिन हर व्यक्ति इस मामले में सतर्कता नहीं बरत सकता और ना ही इस गड़बड़ी को पकड़ सकता है। इसके पीछे वजह यह है कि वो कांग्रेस पार्टी द्वारा दिए गए एक आधिकारिक दस्तावेज के क्यूआर कोड को स्कैन करने के बाद ही वो वेबसाइट पर पहुंचा है।
रिपोर्ट के अनुसार इसके कारण कांग्रेस को अब तक लाखों रुपए का चूना लग चुका है। गूगल में खोजने पर पता चलता है कि रोज कैश नाम के कुछ ऐप हैं जो वादा करते हैं कि जो भी इन ऐप को डाउनलोड करके साइन अप करेगा और कुछ एक्टिविटी करेगा तो उन्हें पैसा मिलेगा। हालांकि स्पष्ट तौर पर यह नहीं कहा जा सकता कि कांग्रेस को चूना लगाने के लिए बनाई गई है। हालांकि ये जरूर कहा जा सकता है कि ये एक घोटाला है और कांग्रेस को चूना लग चुका है। इस पूरे मामले में बात गौर करने वाली है कि कांग्रेस ने इस पूरे गड़बड़ झाले पर कोई विशेष आपत्ति नहीं दर्ज करवाई है, जबकि इसमें बड़ी संख्या में लोग कांग्रेस को पैसा देने के नाम पर मूर्ख बने हैं। कांग्रेस ने जब ये अभियान चालू किया था तो इसके लिए डोनेट फॉर देश डॉट कॉम और डोनेट फॉर देश dot O R G website domain को नहीं खरीदा था। इसको लेकर कांग्रेस ने खूब हो हल्ला किया था। बहरहाल आपको बता दें कि कांग्रेस पार्टी ने कुछ ही दिनों पहले चंदा इकट्ठा करने के लिए डोनेट फॉर देश नाम का अभियान शुरू किया था। उसके बारे में कांग्रेस के कोषाध्यक्ष अजय माकन ने बताया था कि पार्टी को अब तक दो हफ्तों में कुल 10 करोड़ से अधिक चंदा मिल चुका है। माकन ने कहा, हमारे ऑनलाइन दान अभियान ने एक अभूतपूर्व उपलब्धि के साथ दूसरे सप्ताह में समापन किया है। हमने 10 करोड़ रुपए जुटा लिए हैं। माकन ने इस उपलब्धि के लिए चंदा देने वालों को दिल से धन्यवाद दिया है। अब एक बार फिर से राहुल गांधी की T-shirt के नाम पर कांग्रेस ने चंदा मांगने का काम शुरू कर दिया है। स्पेशल स्टोरी में फिलहाल के लिए इतना ही। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए capital TV. नमस्कार।